आज के लिए आपको लिए चलते हैं पुद्धानम्फी नरीद्र बूदी का संबूधन जश्नियाजादी का आप सुनिए क्या पहिदा हैं अच्छ मेरे परिवार जन आज आज आज़ादी का पर्व मना रहे हैं मैं देश के कोटी कोटी जनों को देश और दुनिया में भारत को प्यार करने वाले भारत का सम्मान करने वाले भारत का गवरों करने वाले कोटी कोटी जनों को आज हादी के इस महान पवित्र पर्व की अनेक अनेक शुब कामनाई देता हूँ मेरे प्यारे परिवार जन पुझ्य बापु के नेत्रुत्वों में असयोग का अंदोलन सत्यागर की मुमेंट और भगत्सी सुखदेव राजगुरु जैसे अन्ल गिनत बीरों का बलिदान उस पिड़ी में शायद ही कोई व्यक्ति होगा जिसने देश की आजहादी में अपना योगदान न दिया हो मैं आज देश की आजहादी के जंग में जिन जिन ने योगदान दिया है बलिदान दिये हैं क्या किया है तपस्या की है उन सब को आदर पुर्वग नमन करता हूँ उनका अभिनंदन करता हूँ आज 15 अगस्त महान करंतिकारी और अध्यात्म जीवन के रुशितुल्य प्रनेता स्वी अर्विंदो की 150 वी जेंती पूर्ण हो रही है ये वर्ष स्वामी दायानन सरस्वती के 150 वी जेंती का वर्ष है ये वर्ष रानी दुर्गावती के 500 वी जन्व सती का बहुती पवित्र आउसर है जो पुरा देश बड़े धाम दुम से मनाने वाला है आ ये वर्ष मिरा भाई वक्ति योग की सिरमोर मिरा भाई के 525 वर्ष का भी ये पामन पर्व है ये वर्ष जो 26 जन्वरी हम मनाएंगे वो हमारे गणतंत्र दुएस की 55 वर्ष गांध होगी अनेक प्रकार से अनेक आउसर अनेक संभावनाएं राष्ट निर्माण में जुटे रहने के लिए पल पल नई प्रेरना पल पल नई छेतना पल पल सपने पल पल संकल्प शायट इससे बड़ा कोई अउसर नहीं हो सकता मेरे प्यारे परिवार जन इस बार प्राकृतिक आपदा ने देश के अनेक हिस्सों में अकल्पनियां संकट पैदा किये जिन परिवारों ने इस संकट मैं सहन किया है मैं उन सभी परिवार जनों के प्रती अपने संवेजना प्रगड करता हूं और राज और केंद सरकार मिल करके उन सभी संकटों से जल्दी से मुक्त हो करके फिर तेज गती से आगे बढ़ेंगे कि में इस वाद दिलाता हूं मेरे प्यारे परिवार जनों पिछले कुछ सब्ता नौर्थ इस्ट में विशेश करमनी पूर में और इंदुस्तान के भी अन्ने कुछ भागों में लेकिन विशेश करमनी पूर में जो हिंसा का दौर चला कई लोगों का अपना जीवन खोना पड़ा मां बेटियों के सम्मान के साथ खिलवार हुआ लेकिन कुछ दिनों से लगातार शान्ती की खबरे आ रही हैं देश मनिपूर के लोगों के साथ है देश मनिपूर के लोगों को पिछले कुछ दिनों से जो शान्ती बनाए रखी है उँश शान्ती के परव को आगे बढ़ाए और शान्ती से इस समाधान का रास्ता निकलेगा और राज्य और केंद्र सरकार मिल करके उन समझाओं के समाधान के लिए भरपूर प्यास कर रही है और करती रहेगी मेरे प्यारे परिवार जनों जब हम इतिहास के दर हम नजर करते हैं तो इतिहास में कुछ पल ऐसे आते हैं जो अपनी अमीड छाप छोड़कर रहे जाते हैं और उसका प्रभाव सबियों तक रहता है और कभी कभी शुरुवात में वो बहुत छोटा लगता है छोटी सी घटना लगती है लेकिन वो अनेग समस्याओं की जड़ बन जाती है हमें आद है हजार बारा सो साल पहले इस देश पर आकर्मा हुआ एक छोटे से राज के छोटे से राजा राजा का पराजे हुआ लेकिन तब पता तक नहीं था कि एक घटना भारत को हजार सार की गुलामी में फसादेगी और हम गुलामी में जगरते गए जगरते गए जगरते गए जगरते गए जो आया लूडता गया जो जिसका मन चाहा हम पे आके सवार हो गया कैसा विप्रित काल रहा होगा वह जार साल का मेरे प्यारे परिवार जनो गटना छोटी क्यों नहों लेकिन हजार साल तक प्रभाव छोड़के रही है लेकिन मैं आज इस बात का जिक्र इसले करना चाहता हूं कि भारत के वीरों ने इस कालखन में कोई गुभाग ऐसा नहीं था कोई समय ऐसा नहीं था जब उन्होंने देश की आज आती कि लोगों को गल्पना न रखा हो बलिदान की परंपरा न बनाएगी माभारती बेडियों से मक्त होने के लिए उठकडी हुई थी जंजिरों को जगजोर रही थी और देश की नारी शक्ती देश की वाज शक्ते देश के किचान देश के गाउं के लोग मद्दूर कोई हिंदुस्तानी ऐसा नहीं था जो आजादी के सप्ने को ले करके जीताना की आजादी को पाने के लिए मर मिटलने के लिए तयार होने वालों की एक बड़ी फोस तयार हो गई थी जेलों में जबानी खपाने वाले अनेत महापुरुष्ट हमारे देश के आज हादी क्यों गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए लगे हुए थे मेरे प्यारे प्यार परिवार जनो जन चेतना का वो व्यापक रूप त्याग और तपस्या का वो व्यापक रूप जन जन के अंदर एक नए विश्वाज जगाने वाला वत्वल आखिर कर 1947 में देश आजहाद हुआ हजार साहल की गुलामी में संजोय हुए सपने देश वाजिये पूरे करते हुए देखे साथियों मैं हजार साल पहले की बात इसलिए कह रहा हूँ मैं देख रहा हूँ फिर एक बार देश के सामने एक मोका आया है इस ऐसे कालखन में हम जी रहे हैं ऐसे कालखन में हमने प्रवेश किया है और यह हमारा सवभाग्य है कि भारत के ऐसे अमरित काल में यह अमरित काल का पहला वर्ष है या तो हम जवानी में जी रहे हैं या हम माभारती की गोद में जन्म ले चुके हैं और ये कानखन मेरे शब्द लिप करके रखे मेरे प्यारे प्यरिवार जनों इस कानखन में जो हम करेंगे जो कदम उधाएंगे जितना त्याग करेंगे तफस्या करेंगे सर्वजिन हिताए सर्वजिन सुखाए एक के बाद एक फैंस ले लेंगे आने वाले एक हजार साल का देश का स्वननिम इतिहास उससे अंकुरित होने वाला है इस कालखन में होने वाली घटमाएं आगामी एक हजार साल के लिए इसका प्रभाव प्यदा करने वाली है गुलामी की मानसिक्ता से बाहर निकला हुआ देश पंच प्रणान को समर्पिध हो करके एक नए आत्मविस्वाथ के साथ आज आगे बढ़ रहा है नए संकल्पों को सिद्ध करने के लिए वो जी जान से जुड़ रहा है मेरी भारत मा था जो कभी उर्जा का सामर्त था लेकिन राख के धेर में दबी पड़ी थी वो भारत मा एच सो चालिस करोर देश वाच्वों के पुरसार थे उनकी चेतना से उनकी उर्जा से फिर एक बार जागरत हो चुकी है माबारती जागरत हो चुकी है अब मैं साथ देख रहा हूं दोस्तों यही कालगंडे इसने नौँ-दस साल हमने अनुबों किया है बिश्वफर में भारत की चेतना के प्रती भारत के सामर्थ है पती एक नया अकर्षन नया विस्वास नई आशा पैदा हुई है और ये प्रकाश पुंज जो भारत से उठा है वो बिश्वकों उसमें अपने लिए जोती नजर आ रही है बिश्वकों एक नया विस्वास पैदा हो रहा है हमारा सौभाग्य है कुछ ऐसी चीजें हमारे पास है जो हमारे पूर्वजों ने हमें विरासत में दी है और वर्त्मान कारखन ने गड़ी है आज हमारे पास डेमोग्राफी है आज हमारे पास डेमोक्रेसी है आज हमारे पास डाइवर्सिटी है देमोग्राफी, देमोक्रेसी और डाइवर्सिटी की ये त्रिवेरी भारत के हर सपने को साकेर करने का सामर्थ रख दूँए आज पूरे बिश्व में वहाँ देशों की उम्र ढल रही डलाओ पर है तब भारत योवान की तरफ उरजावान होकर के बढ़ रहा है कितने बड़े गवरों का कालखंड है कि आज तीस साल की कम आयू की जन संख्या दुनिया में सरवाधी कहीं है तो ये मेरे भारत मा की गोद में है ये मेरे देश में है और तीस साल से कम उमर की नवजवान हो मेरे देश के पास हो कोटी कोटी भुजाएं हो कोटी कोटी मस्तिस्क हो कोटी कोटी सपने कोटी कोटी संकल्प हो तो भाई यो भेनो मेरे पिये परिवार जनो हम इच्छित परणाम प्राप्त करके रह सकते हैं मेरे प्यारे पिये वार जनो देश का भाग्य ऐसी घटनाएं बदल देती है यह सामर्क देश के भागय को बदल देता है भारत एख हजार साल की गुलामी और आने वाले एख हजार साल के भव्य हारत के बिच में पढाव पर हम खड़े हैं एक ऐसी संदी पर खड़े हैं और इसलिए अब हमें ने रुकना है ने दुवीदा में जीना है मेरे प्यारे प्रिवार जनो हमें खोई हुई उस विराशत का गर्व करते हुए खोई हुई समरुद्धी को प्राप्त करते हुए हमें फिर एक बार और ये बात मान के चले हम जो भी करेंगे हम जो भी कदम उठाएंगे हम जो भी फैसला लेंगे वो अगले एक हजार साल तक अपनी दिशाम निर्धारित करने वाला है भारत के भाग्य को लिखने वाला है मैं आज मेरे देश के नवज़वानों को मेरे देश की बेटे बेटियों को यह जुरूर कहना चाओंगा जो सवभाग्य आज मेरे वाओं को मिला है ऐसा सवभाग्य शाहेद ही किसी के नसीब होता है जो आपके नसीब हुआ है और इसलिए हमें ये घवाना नहीं है युवाशक्ति पर मेरा भरोसा है युवाशक्ति में सामर्थ है और हमारी नीतियां, हमारी रीतियां भी उस युवाश सामर्थ है को और बल देने के लिए है आज मेरे युवाशक्ति ने दुनिया में पहले तीन स्टार्ट अप इकोसिस्टिम में भारत को स्थान दिला दिया है विश्व के युवाओं को अचंबा हो रहा है भारत के इस सामर्थ को ले करके भारत की इस ताकत को देख करके आज दुनिया टेक्नोलोजी ड्रीवन है और आने वाला यूग टेक्नोलोजी से प्रभावित रहने वाला है और तब टेक्नोलोजी में भारत की जो टैलेंट है उसकी एक नई भूमी का रहने वाली है साथियों मैं पिछरी दिनों G20 समीट में बाली गया था और बाली में दुनिया के समर्द समर्द देश दुनिया के विक्सित देश भी उनकों मुख्या मुझे भारत की डीचिटल इंडिया की सफ़ता के लिए बारी क्यों से जानने के लिए इच्छुप हर को इसका सवाल पूस्ता था और जब मैं उनको कहता था कि भारत ने जो कमाल किया है न वो दिल्ली, मुंबई, चिनली तक सिमित नहीं है भारत ने जो कमाल कर रहा है मेरे टीर टूर, टीर थी सीटी के युवाँ भी आज मेरे देश के अब भाग ये घड़ रहे हैं चोटे-चोटे स्थान के मेरे नवजवान और मैं आज बड़े विस्वाद से कहता हूँ देश का ये जो सामर्त नया नजर आ रहा है और इसने में गयता हूँ हमारे चोटे शहर आकार और आबादी में चोटे हो सकते हैं ये हमारे चोटे-चोटे शहर, हमारे कस्पे आकार और आबादी में छोटे हो सकते हैं लेकिन आश्षा और आकांश्षा प्रयास और प्रभाव वो किसी से कम नहीं है वो सामर्थ उनके अंदर है नए एप्स, नए सॉलूशन, टक्लोलोजी दिवाइस अग खेलों की दुरिया देखिया कौन बच्चे हैं? जुग्जी जौप्री से निकले हुए बच्चे आज खेलों के दुनिया में पराकरम दिखा रहे हैं छोटे-छोटे गाम के, छोटे-छोटे कस्पे के नवजवान हमारी बेटे-बेटियां आज कमाल दिखा रही है अब देखिये मेरे देश की सौफ जितनी स्कूल ऐसी है जहां के बच्चे सेटलाइट बना करके सेटलाइट छोडने की तैयारिया कर रही है अज हजारों टिंकरिंग लेब नई बेज्यानिकों का गर्भाधान कर रही है अज हजारों टिंकरिंग लेब लाखों बच्चों को साइंस और टेक्नलोजी के राह पर आगे बढ़ने के लिए पेर पेरना दे रहेंगे मैं मेरे देश के नवजमानों को कहना चाहता हूँ अवसरों की कमी नहीं है आप जितने अवसर चाहेंगे ये देश आसमान से भी जाद आउसर आपने देने का सामर्फ रखता है मैं आज लाल किले की पाचीर से मेरे देश की माताओं बेहनों मेरे देश की बेटियों को रुदे से अविननन करना चाहता हूँ देश आज जब पहुँचा है अब विशेश सक्ती जुड रही है मेरी माताओं बेहनों के सामर्फ रखती आज देश प्रगती की रापर चल पड़ा है तो मैं मेरे किसान भाई बेहनों का भी अभिननन कर रहा चाहता हूँ ये आपी का पुर्शार्द है ये आपी का परिश्म है के देश आज क्रिशी क्षेतर मैं आगे बढ़ रहा है मैं मेरे मद्दूरों का मैरे स्रमीकों का मेरे प्रियव परिवारजन ऐसे कोटी कोटी स्रमीकों को आज मैं नमन करता हूँ उनका अभिनदन कर रहा हूँ देश आज जो आधुनिक ताकि और बढ़ रहा है विश्व की तुलना करने वाले सामर्त के साथ नजर आ रहा है उसके पीछे मेरे देश के मद्दूरों का मेरे देश के समीकों का बहुत बड़ा योगदान है आज समय कहता है कि लाध के लेजी की प्राचिर से मैं उनका अभिनंदर करूँ उनका अभिवादन करूँ और ये मेरे परिवार्शन एक सो चालिस करोर देश मासी मेरे दिन समीकों का रेड़ी पट्री वालों का उन सब्जी बेजने वालों का हम सब मान करते हैं मेरे देश को आगे बढ़ाने में मेरे देश को प्रगेति की नहीं हूँ चाही पर ले जाने में प्रपेस्टनल्स की बहुत बड़ी भूमिकाव है बढ़ती रही है चाहे साइंटिस हो चाहे इंजीनियर्स हो डॉक्टर्स हो नर्सीस हो सिट्षक हो आचार्य हो इन्युवर्सिटीज हो गुरुकुल हो हर कोई माभात्र भारती का भविश्य उज्वाल बनाने के लिए अपनी पूरी ताकत से लगा हुआ है मेरे प्यारे परिवार जनों राष्ट्रिय चेतना वो एक ऐसा शब्द है जो हमें चिंताओं से मुक्त कर रहा है और आज वो राष्ट्रिय चेतना ये सिद्ध कर रही है भारत का सबसे बड़ा सामर्थ बना है घरोसा भारत का सबसे बड़ा बना है व्या सामर्थ बना है विस्वास जन जन में हमारा विस्वास जन जन का सरकार पर विश्वास जन जन का देश के उजवल भविश्य पर विश्वास और विश्व का भी भारत के प्रती विश्वास ये विश्वास हमारी नीतियों का है हमारी नीतिय का है भारत के उजवल भविश्व करो जिस निर्धारी मजबूत कदम से आगे बढ़ा रहे उसका है भारियो बहनो मेरे प्याने परिवार जणो ये बात निश्चित है कि भारत का सामर्थ और भारत के संभाव ना होए विश्वास की नई बुलंदियों को पार करने वाली है और ये भी समात की मंदाई बुलंदिया नए सामर्थरों को लेकर के चलनी चाहरी है आज देश में G20 समीट के महमान नवाजी का भारत को आउसर मिला है अब पिछले एक साल से हिंदुस्तान के हर कौने में जिस प्रकार से G20 के अनेक ऐसे आयोजन हुए अनेक कारकम हुए है उसने देश के सामान ने मानुई के सामर्थों को विश्व को परिचित करा दिया है भारत की विविजिता का परिचित करा है भारत के इडाइवर्सिटी को दुनिया अचंबे से देख रही है और उसके कारण भारत के तरिफ आकर्षन बड़ा है भारत को जानने की समझने की इच्छा देगी उसी प्रकार से आप देखिये एक्सपोर्ट आज भारत का एक्सपोर्ट के तेजी से बढ़ रहा है और मैं कहना चाहता हूँ दुनिया के एक्सपोर्ट इन सारे मानलंडों के आधार पर कह रहे हैं कि अब भारत रुकने वाला नहीं है दुनिया की कोई भी रेटिंग एजन्सी होगी तो भारत का गवरव कर रही है कोरोना काल के बाद दुनिया एक नए सिर्य से सोचने लगी और मैं भी स्वास से देख रहा हूँ दिती है विश्व इद्ध के बाद दुनिया ने एक नया वल ओर्डर अकार लिया था मैं साब साब देख रहा हूँ कि करोना के बाद एक नया विश्व ओर्डर एक नया ग्लोबल ओर्डर एक नया जियो पॉलिटिकल इक्वेशन यह बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है जियो पॉलिटिकल इक्वेशन की सारे जाथ भड़ रही है परिभाश भड़ रही है और मेरे प्यारे परिवार जनों आप गवरव करेंगे बदलते हुए विश्व को शेप देने में आज मेरे 140 करोर देश भड़ियों आपका सामर्थ नजर आ रहा है आप मिलना एक मोड पर खड़े हैं और तोरोना काल में भारत ने जिस पगार से देश को आगे बढ़ाया दुनिया ने हमारे सामर्थ को देखा है जब दुनिया के सप्लाइचें तहस नहस हो गई थी बड़ी बड़ी अर्थ व्योस्ताओं पर दबाव था उस समय भी हमने कहा था हमें विश्व का विकास देखना है तो मानो केंदरी होना चाहिए मान भी ये संबेदनाओं से भरा हुआ होना चाहिए और तब जा करके समस्याओं का सही समाधान निका देंगे और कोविड ने हमें चिखाया है यह हमें मजबूर किया है लेकिन मान भी ये संबेदनाओं से को छोड़ करके हम विश्व का कल्यान नहीं करते हैं आज भारत ग्लोबल साउथ की आवाज बन रहा है भारत की समर्द्र विरासर आज दुनिया के लिए एक आउसर बन रहा है ग्लोबल एकोनामी ग्लोबल सप्लाइचेन जो मैं भारत के हिस्सेदारी मैं पक्ता विस्वास से कहता हूँ आज जो भारत ने परिस्जी पैदा हुई आज जो भारत ने कमाया है वो दुनिया मैं स्थीरता की गारंटी लेकर काया है अब न हमारे मन में न एक सो चालिस करोर मेरे परिवार जुनों के मन में और नहीं दुनिया के मन में कोई इपस है कोई बटस है पिस्वास बन चुका है मेरे प्यारे देश वाजियो अब गैंध हमारे पाले में हमें आउसर जाने नहीं देना चाहिए हमें मूं का छोड़ना नहीं चाहिए भारत में मैं मेरे देश वाच्यों का इसलिए भी अभिन्दन करता हूं कि मेरे देश वाच्यों में एक नीरक्षीर विवेट का सामर्त है समझ्याओं की जणों को समझने का सामर्त है और इसलिए 2014 में मेरे देश वाच्यों ने तीस साल के अनुभाओं के बाद ताय किया कि देश को आगे ले जाना है तो स्थीर सरकार चाहिए मजबूत सरकार चाहिए पू 얼마나 भहमत वाली सरकार चाहिए और देश वाज्जियों ने एक मजबूत और स्थीर सरकार बनाई और तीन दसंगों के जो अनिस्चित्ता का कालखन था जो सिर्था का कालखन था जो राजनितिक मजबूरियों से देज जकड़ा हुआ था उसे मुक्ति बली है मेरे प्यारे परिवार जुनों देश के पास आज एक ऐसी सरकार है वो सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए एसके संतुलित विकास के लिए समय का पल-पल और जन्ता की पाई-पाई जन्ता की भाई के लिए लगा रही है और मेरी सरकार मेरे देश वात्सियों का बान एक बात से जुड़ा हुआ है हमारे हर दिने हमारे हर दिशा उसका एक ही मांदन है नेशन फास्ट राष्ट प्रधाम और राष्ट प्रधाम यही तुर्गहामी परणाम सकारात्मक्त परणाम पैदा करने वाला है देश में बड़े स्तर पर काम हो रहा है और लेकिन मैं कहना चाहूंगा 2014 में आपने एक मजबूत सरकार बनाई है और मैं कहता हूँ 2014 में और 2019 में आपने एक सरकार फॉर्म की तो मोदी में रिफॉर्म करने की हिम्मत आई है आपने ऐसी सरकार फॉर्म की कि मोदी को रिफॉर्म की हिम्मत आई और जब मोदी ने एक के बाद एक रिफॉर्म किये तो मेरे बुरे करसी के लोग मेरे लाखो हाथ पैर जो हिंदुस्तान के कौने कौने में सरकार के हिस्से के रुपे काम कर रहे हैं उन्होंने विरोक्रसी ने ट्रांसफॉर्म करने के लिए पर्फॉर्म करने की जिम्मेवारी बख्भी निभाई और उन्होंने पर्फॉर्म करके दिखाया और जनता जनारदन जुल गई तो वो ट्रांसफॉर्म होता भी नजर आ रहा है और इसलिए reform, perform, transform ये कानखन अब भारत के भविश्च को गड़ रहा है और हमारी सोच देश की उस ताकतों को बढ़ावा देने पर है जो आने वाले एक हजार साल की नीव को मजबूत करने वाले दुनिया को युवा शक्ती की जरुत है, युवा स्कील की जरुत है हमने अलग स्कील मिलिस्ट्री बनाई वो भारत की आवश्चक्ताओं को तो पूरी करेगी वो दुनिया की आवश्चक्ताओं को पूरी करने का भी सामर सरसे जी हमने जल्शंग्ती मंत्राले बनाया मंत्राले की बनाने की रक्षना को विएकर पोई अनालищis करेगा न तो इस सरकार के मन मस्तिस को बड़े अच्छे धंग से आप समझ पाएंगे हमने जल संक्टी सक्ती मंतराले बनाया, यह जलशक्ती मंतराले हमारे देश के, एक-एक देश वाजू को पीने का शुद्ध पानी पहुँचे, परियावन की रक्षा के लिए पानी के प्रती संवेदन सिल व्यवस्ताइविक्सित हो, उस पर हम बल रहे हैं, हमारे देश में क हमने अलग आयुस बनत्राले बनाया और योग और आयूस आज दुनिया में अपना पर्चम लहरा रहे हैं हमने दुनिया को हमारे कमिट्मεν्ट के करण विश्व का हमारे प्रति धान गया है अगर हमी हमारे सामर्थ को नकार देंगे तो फिर दुनिया कैसे चुकार करेगी लेकिन जब बंत्रालय बना तो दुनिया को भी उसका मुल्य समझ ने आया मत्षपालन हमारा इतना बड़ा समुद्री तट हमारे कोटी-कोटी मच्वारे भाई बहन उनका कल्यान भी हम मंत्रालय की रखना की ताकि समाज के जिस वर के लोग पीशे रह गए उनको हम साथ हैं देश में सरकारी अर्थ व्यवस्ता की हिस्से होते हैं लेकिन समाज की अर्थ व्यवस्ता का एक बड़ा हिस्फा है कोपरेटिव मूमे उसको बल्द लेनेके लिए उसको आधिरत लानेके लिए अदेश के कौने कौने में लोग तांत्र की एक सबसे बड़ी हिकाई को मजबूत पंट का लेख लिए हमने अलत को अपरेटिम मंत्राला ही बनाया और वो हमारी सहकारी संस्ताएं उसका जाल बिछा रहा है तक ही गरीब से गरीब की वहां सुनवाई हो उसकी आवश्यक्ताओं की पूर्ती हो और वो भी रास की विकात की योगदान में एक छोटी हिकाई का हिस्सा बन करके उसमें वो योगदान दे रखें हम ले सहकार से सम्रद्धिका रास्त अपनाया है मेरे प्यारे परिवार जोनों जब हम दो चौदा में आये थे तो हम वैश्विकार्थ ववस्ता में दस्वे नंबर पर और आज एक सो चालीस करोर देश्वाच्यों का पुरसार्थ रंग लाया है कि हम विश्व की अर्थ ववस्ता में पांचवे नंबर पर पहुँच चुके हैं और ये ऐसे ही नहीं हुआ है कि जड़ ब्रस्वाचार का राक्षस देश को दबोचे हुए थे लाखो करोड के गोटाले अर्थ ववस्ता को डावा डोल कर रहे थे गवर्नांस रजाइल फाइल में देश की पहचान होने लगी थी लिकेजिस को हमें बद किया मजबूरत आर्थ ववस्ता बनाई हमने गरिब करना के लिए ज़्यादा से ज़्यादा धन खर्चने का प्रयास किया और आज मैं देश वाचियों को बताना चाहता हूँ कि जब देश आर्थिक रुप से समर्द्ध होता है अब्धि एवाचियों का समर्द्ध बढ़ता है और टीजोरी का पाई पाई अगर इमानदारी से जंता जनाजन के लिए खर्च करने का संकर्प लेने वाली सरकारों तो परणाम के साथ हैं मैं दफ साल का हिसाब तिरंगे की साक्षिप हैं लाज के लिए कि पाचीज से मेरे देश वाच्छों को दे रहा हूं आँके देख कर के आपको लगेगा कि इतना बड़ा बड़ा इतना बड़ा सामरत है दफ साल पहले राज्यों को तीस लाग करोड रुपिय भारत सरकार के तरफ से जाते से हैं पिछले नव साल में यह आखड़ा सो लाग करोड पर पहुंचा है पहले स्थानीय निकायद के विकाद के लिए भारत सरकार के खजाने से सत्तर हजार करोड पर जाता था आज वो तीन लाग करोड से भी जादा जा रहा है पहले गरिबों के घर बनाने के लिए नम्बे हजार करोड रुपिया खर्च होता था आज वो चार गुना होकर के चार लाग करोड से भी जादा खर्च गरिबों के घर बना लिए लिए हो रहा है पहले गरिबों को यूरिया सस्ता मिले जो यूरिया की बैख दुनिया के कुछ बाजारों में तीने जार रुपिती है वो यूरिया की बैख मेरे किसानों को तीन सो में मिले और इसलिए देश की सरकार दस लाग करोड रुपिया मेरे किसानों के यूरिया में सबसी दे रहा है मुद्रा योजना 20 लाग करोड रुपिये उससे भी जादा मेरे देश के नौजवानों को स्वरोजगार के लिए अपने वेवसाय के लिए अपने कारोबार के लिए दिये हैं आठ करोण लोगों ने नया कारोबार स्वर किया है और आठ करोण लोगों ने कारोबार स्वरू किया है था है हर कारोबारी ने एक या दो एक या दो लोगों को रोजगार दिया है आठ से दस करोण नए लोगों को रोजगार दिने का सामरत है यह मुद्रा योज़ा से लाब लेने वाले आठ करोण नागरी को करा MSM इसको करीब साड़े तीन लाग करोण रुपे की मदद से कौरोना के संकर में भी उनको दूबने नहीं दिया मरने नहीं दिया उनको इस टाकर दी है One Rank One Pension मेरे देश के सेना के जवानों का एक सम्मान कभी शहता सतन हजार करोर रुपया भारत की टीजोरी से आद पहुंचा है मैंने निवरुत्त सेना के नायकों के जेब में उनके परिवार में पहुंचा है सभी केटे के लिए मैंने को कुछी की नाये में जादा समय लेना नहीं चाहता हूँ हर केटे के लिए पहले की तुलना में अनेग गुणा फन देश के विकांच के लिए कौने कौने में रोजगार पैदा करने के लिए पाई पाई का उप्योग भारत का भाग्य बतनने के लिए हो और इसलिए हमने काम किया है और मेरे प्यारे प्यासों का परणाम है कि आज पांच साल के मेरे कारकाल में पांच साल के कारकाल में करीबी की जंजिरों को तोड़ करके नियो मिल्क्राइब मिल्क्राइब के रूप में बहार आए हैं जीवन का इससे बड़ा कोई संतोष नहीं होता मेरे प्यारे परिवार जुनो और जब साड़े तरवे तेरा करोड लोग करीबी की इस मुसिवतों से बाहर निकलते हैं तो कैसी कैसी योजना उनको मदद दी है उनको आवास योजना का लाब बिलना पी-म स्वानिदी से पचास हजार करोड प्यार रेडि पट्री वालों तक पहुंचाया है आने वाले दिनों में आने वाली विश्व कर्मा जैन्ती पर एक कारकम हम आउग लागो करेंगे इस विश्व कर्मा जैन्ती पर हम करीब 13-15,000 करोड रुपिया से जो परमपरागर कौशल्य से रहने वाले लोग जो गजार से और अपने हाथ से काम करने वाला वर्ग है जादातर ओभी सी सम्मुदाय से हमारे सुथार हो हमारे सोनार हो हमारे राजमिस्त्री हो हमारे कपड़े धोने वाले काम करने वाले लोग हो हमारे बाल काटने वाले भाई परिवार हो ऐसे लोगों को एक नई ताकत देने के लिए हम आने वाले महिने में विश्व कर्मा जेंती इंपर विश्व कर्मा योजरा लॉंच करेंगे और करीब 13-15 जार करोड से उसका प्रहरंब करेंगे हमने पी-एम किसान सम्मान निजी में जाई लाग करोड रुपया चीजा मेरे देश के किसानों के खाते में जमा किया है हमने जल जीवन मिशन हर गर में सुद्ध पानी पहुँचे दो लाग करोड रुपया खर्च किया है हमने आईश्मान भारती होजना ताकि गरीब को बिमारी के कारण अस्पताल जाने से जो मुसिबत होती है उसके बुक्ती दिलाना उसको दमाई मिले उसका उप्चार हो अप्रेशन हो अच्छे से अच्छी हस्पितल में हो आईश्मान भारती होजना के ताकि 70,000 करोड रुपय हमने लगाए है पशुदन देश ने कोरोना वैक्सित की बात तो देश को याद है 40,000 करोड रुपय लगाए वो तो याद है लेकिन आपको जान करके खुशी होगी हमने पशुदन को बताने के लिए करीब करी 15,000 करोड रुपया पशुदन के तिका करने के लिए लगाया है मेरे प्यारे देश वासेडों मेरे प्यारे प्यारिवार जनों जनवसाजी केंद्रों ने देश के senior citizens को देश के मद्यंबर के परिवार को एक नई ताकत दी है हम विश्व का कल्यान नहीं कर दो आज भारत ग्लोबल साउथ की आवाज बन रहा है भारत की समर्द विरासर आज दुनिया के लिए एक आउसर बन रहा है ग्लोबल एकोनामिक ग्लोबल सप्लाई चेन मैं भारत के हिस्सेदारी मैं पक्ता भी स्वाथ से कहता हूँ आज जो भारत परिसीजी पैदा हुई आज जो भारत में कमाया है वो दुनिया मैस्थीरता की गारंटी लेकर काया है अब न हमारे मन में न एक सो चालिस करोर मेरे परिवार जुनों के मन में और नहीं दुनिया के मन में कोई इपस है कोई बटस है पिस्वास बन चुका है मेरे प्यारे देश्वास्यों अब गैंध हमारे पाले में हमें अवसर जाने नहीं देना चाहिए हमें मो का छोड़ना नहीं चाहिए भारत में मैं मेरे देश वाच्यों का इसलिए भी अभीरंदन करता हूँ कि मेरे देश वाच्यों में एक नीरक्षीर विवेक का सामर्त है समझ्याओं की जड़ों को समझने का सामर्त है और इसलिए 2014 में मेरे देश वाच्यों ने तीस साल के अनुभाव के बाद तैक किया कि देश को आगे ले जाना है तो स्थीर सरकार चाहिए मजबूत सरकार चाहिए पूरुन भहमत वाली सरकार चाहिए और देश वाच्जियों ने एक मजबूत और स्थीर सरकार बनाई और तीन देसंगों के जो अनिस्टिता का कालखन था जो अस्थिता का कालखन था जो राजनितिक मजबूरियों से देख जकड़ा हुआ था उसे मुक्ति बढ़ी है मेरे प्यारे परिवार जुनों देश के पास आज एक ऐसी सरकार है वो सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए एसके संतुलित विकास के लिए समय का पल पल और जनता की पाई पाई जनता की भाई के लिए लगा रही है और मेरी सरकार मेरे देश वासियों का बान एक बान से जुड़ा हुआ है हमारे हर दिड़े हमारे हर दिशा उसका एक ही मांदन है नेशन फास्ट राष्ट प्रधाम और राष्ट प्रधाम यही जुरगामी परणाम सकारात्मक परणाम पैदा करने वाला है देश में बड़े स्थर पर काम हो रहा है और लेकिन मैं कहना चाहूंगा 2014 है आपने एक मजबूत सरकार बनाई है और मैं कहता हूं 2014 में और 2019 में आपने एक सरकार फॉर्म की तो मोदी में रिफॉर्म करने की हिम्बत आई आपने ऐसी सरकार फॉर्म की के मोदी को रिफॉर्म की हिम्बत आई और जब मोदी ने एक کے بعد रिफॉर्म किये तो मेरे बुरिकरसी के लोग मेरे लाखो हाथ पर जो हिंदुस्तान के कौने कौने में सरकार के हिस्से के रूपे काम कर रहे हैं उन्होंने विरोकर्षी ने ट्रांसफॉर्म करने के लिए पर्फॉर्म करने की जिम्मेवारी बक्खुभी निभाई और उन्होंने पर्फॉर्म करके दिखाया और जनता जनारदन जुल जई तो वो ट्रांस्फॉर्म होता भी नजर आ रहा है और इसलिए रिफॉर्म पर्फॉर्म ट्रांस्फॉर्म ये कानखन अब भारप के भविश्च को गड़ रहा है और हमारी सोच देश की उस ताकतों को बढ़ावा देने पर है जो आने वाले एक हजार साल की नीव को मजबूत करने वाले दुनिया को युवा शक्ती की जरूत है युवा स्कील की जरूत है हमने अलग स्कील मिलिस्ट्री बनाई भारत की आवश्चक्ताओं को तो पूरी करेगी वो दुनिया की आवश्चक्ताओं को पूरू करने का भी सामर्थ रखेजी है हमने जल्षंक्ति मंत्राले बनाया मंत्राले की बनाने की रच्छना को वेकर वो एनालिसिस करेगा न तो इस सरकार के मन मस्तिस को बड़े अच्छे धंक से आप समझ पाएंगे हमने जल्षंक्ति सक्ति मंत्राले बनाया इस जल्षंक्ति मंत्राले हमारा हमारे देश के एक-एक देश्वाज़ों को पीने का शुद्ध पानी पहुंचे परियवन की रच्छा के लिए पानी के परती संबेदन सिल विवस्ताव विच्सित हो उस पर हम बल्ड रहे हैं हमारे देश में कोरोना के बाद दुनिया देख रही है फोलिस्टिक हेल्थ कैर यह समय की मांग है हमने अलग आयूस मंतरावे बनाया और योग और आयूस आज दुनिया में अपना पर्चम लहरा रहे हैं हमने दुनिया को हमारे कमिटमेंट के करण विश्व का हमारे प्रति धान गया है अगर हमी हमारे इस सामर्थ को नकार देंगे तो फिर दुनिया कैसे चुकार करेगी लेकिन जब बंतरालाय बना तो दुनिया को भी उसका मुल्य समझ ने आया मत्स पालन हमारा इतना बड़ा समुद्री तट हमारे कोटी-कोटी मच्वारे भाईव हैं उनका कल्यान भी हमारे दिलों में है और इसलिए हमने अलग से मत्स पालन को ले करके पशुपालन को ले करके तेरी को ले करके अलग मंत्रा नहीं की रखना की ताकि समाज के जिस वर के लोग पीशे रह गए उनको हम साथ देश में सरकारी अर्थ व्यवस्ता के हिस्से होते हैं लेकिन समाज की हर्थ व्यवस्ता का एक बड़ा हिस्सा है कॉपरेटिव मूमें उसको बल देने के लिए उसको आधिरिक लाने के लिए और देश के कौने मंत्र की सबसे बड़ी हिकाई को मजबूत पंड़ कर देख लिए हमने अलत को अपरेटिम मंत्रालाई बनाया और वो हमारी सहकारी संस्ताएं उसका जाल बिछा रहा है ताकि गरीब से गरीब की वहां सुनवाई हो उसकी आवश्यक्ताओं की पूर्ति हो और वो भी प्रोटी हिकाई का हिस्सा बन करके उत्में वो योगदान दे रखें हमने सहकार से समर्दिकार रास्त अपनाये हैं मेरे प्यारे परिवार जुनों कि जब हम दो चौदा में आये थे तो हम वैश्विकार्थ ववस्ता में दस्वे नंबर पर तो और आज 140 करोर देश्वाच्यों का पुरसार्थ रंग लाया है कि हम विश्व की अर्थ ववस्ता में पांचवे नंबर पर पहुँच चुके हैं और यह ऐसे ही नहीं हुआ है जग ब्रस्चाचार का राक्षस देश को दबोचे हुए थे लाखो करोड के गोटाले अर्थ ववस्ता को डावा डोल कर रहे थे गवर्नांस प्रेजाईल फाईल में देश की पहचान होने लगी थी लिकेजिस को हमने बंद किया मजबूरत अर्थ ववस्ता बनाई हमने गरीब करना के लिए जादा से जादा धन खर्चने का प्रयास किया और आज मैं देश वाचियों को बताना चाहता हूं कि जब देश आर्थिकृफ से समुरिद्ध होता है तो सिर्प टिजोरी नहीं परती है। देशकर सामर्थ बड़ता है। देश वाचियों का सामर्थ बढ़ता है। और टीजोरी का पाई पाई अगर इमानदारी से जंता जनादन के लिए खर्च करने का संक्रप लेने वाली सरकारों तो प्रणाम के साथ है कि मैं दफ साल का हिसाब तिरंगे की साक्षिप हैं लाज के लिए की पाचीज से मेरे देश वाच्चों को दे रहा हूं आख करें देख कर क्या आपको लगेगा कि इतना बड़ा बड़ा इतना बड़ा सामर्त है दफ साल पहले राज्यों को तीस लाग करोड रुपिये भारत सरकार के तरफ से जाते हैं पिछले नव साल में यह आकड़ा सो लाग करोड पर पहुंचा है पहले स्थानिय निकाय के विकात के लिए भारत सरकार के खजाने से सतर हजार करोड प्या जाता था आज वो तीन लाग करोड से भी जादा जा रहा है पहले गरीबों के घर बनाने के लिए 90,000 करोड रुप्या खर्च होता था आज वो चार गुना होकर के 400,000,000 करोड से भी जानदा खर्च गरीबों के घर बना लिखने हो रहा है पहले गरीबों को यूरिया सस्ता मिले जो यूरिया की बैग मेरे किसानों को तीन सुमें मिले और इसलिए देश की सरकार 10,00,00,00,00,00,00,00,00,00,000,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00 आठ करोण लोगों ने नया कारोबार स्वर किया है और आठ करोण लोगों ने कारोबार स्वर किया है ता नहीं हर कारोबारी ने एक या दो एक या दो लोगों को रोजगार दिया है आठ से दस करोण नए लोगों को रोजगार दिने का सामरत है यह मुद्रा योजना से लाब लेने वाले आठ करो नागरी को करा MSM इसको करीब 35,5,5 करो रुपे की मदब से कोरोना के संकट मैं भी उनको दूबने नहीं दिया मरने नहीं दिया उनको इस ताकर दी है One rank, one pension मेरे देश के सेना के जवानों का एक सम्मान का भी शैथा 47,000 करो रुपया भारत की तीजोरी से आड पहुंचा है मेरे निवरुटत सेना के नायकों के जेब में उनके परिवार में पहुंचा है सभी केटेगरी में मैंने को कुछी की नाएं में जादा समय लेना नहीं चाहत ही हर केटेगरी में पहले कि फुल्दा में अन्य गुणा फन देश के विकांश के लिए कौने कौने में रोजगार पैदा करने के लिए पाई पाई का उप्योग भारत का भाग्य बदनने के लिए हो और इसलिए हमने काम किया है और मेरे प्यारे प्यासों का प्रणाम है कि आज पांच साल के मेरे तारकाल में, पांच साल के तारकाल में पांच साल में साड़े तेरा करोड मेरे गरीब भाईबेन करीबी की जंजिरों को तोड़ करके नियो मिडल क्रास मिडल क्रास के रूप में बहार आए है जीवन का इससे बड़ा कोई संतोष नहीं होता मेरे प्यारे परिवार जुनो और जब साड़े तरवे तेरा करोड लोग करीबी की इस मुसिबतों से बाहर निकलते हैं उनको आवास योजना का लाब बिलना पी-म स्वानिती से पचास हजार करोड प्या रेड़ी पट्री वालों तक पहुंचाया है आने वाले दिनों में आने वाली विश्व कर्मा जैनती पर एक कारेकम हम आग लागो करेंगे इस विश्व कर्मा जैनती पर हम करिब तेरा पंदरा हजार करोड रुपिया से जो परामपरागर कौशल्य से रहने वाले लोग जो गजार से और अपने हाथ से काम करने वाला वर्ग है हमारे सुथार हो हमारे सोनार हो हमारे राजमिस्त्री हो हमारे कपड़े धोने वाले काम करने वाले लोग हो हमारे बाल काटने वाले भाई परिवार हो ऐसे लोगों को एक नई ताकत देने के लिए हम आने वाले महिने में विश्व कर्मा जैनती पर विश्व कर्मा योजरा लॉंच करेंगे और करीब 13-15 अजार करोड से उसका प्रारंब करेंगे हमने पी-एम किसान सम्मान निजी में क्याई लाग करोड रुपया सीजा मेरे देश के किसानों के खाते में जमा किया है हमने जल जीवन मिशन हर गड़ में सुद्ध पानी पहुँचे दो लाग करोड रुपया खर्च किया है हमने आईश्मान भारत योजरा ताकि गरीब को बिमारी के कारण अस्पताल जाने से जो मुसिबत होती है उसको बुक्ति दिलाना उसको दमाई मिले उसका उप्चार हो अप्रेशन हो अच्छे से अच्छी हस्पिकर दे हो आईश्मान भारत योजरा के तहक सत्तर हजार करोड रुपय हमने लगाए है पशुदन देश ने कोरोना वैक्सिर की बात तो देश को याद है चानिस हजार करोड रुपय लगाए करें देश के सीनियर सिटीजन्स को देश के मध्यनबर की परिवार को एक नई ताकत दी है जिस्ट परिवार में अगर किसी को डाइबिडियस जैसा हो जाए तो तीन हजार रुपया दवाई का बिल स्वाविक हो जाता है हम ले जन अवस्षजी केंदरों से जो दवाई बाजार में शोल रुपय में मिलती है धस रुपय, पनरा प्लपय, बिस रुपय में दी और आठ देश में 1000 केंदरों से मेरे इन बिमारी में जिनको दवाई की जरुवत थी ऐसे लोगों के करीब 20,000 करोड रुपिया उनके जेब में बचा है और यह ज़्यादा तर मद्दिम्बर के परिवार के लोग है लेकिन आज उसकी सफ़नता को देख के हुए मैं देश वाज़ियों को कहना चाहता हूँ जैसे हम एक विश्वकर्वा योज़ना लेकर के समाज के उस वर्थ को छूने वाले हैं अब देश में 10,000 जन अउसदी केंद्र से हम 25,000 जन अउसदी केंद्र का लक्ष लेकर के आने वाले दिनों में काम करने वाले हैं मेरे प्यारे परिवार जनो जब देश में गरीबी कम होती है तो देश की मद्दिम्बर की तांकत बहुत बढ़ती है और अगर दुनिया में और मैं आपको भी स्वाद दिलाता हूँ आने वाले पांच साल में मोधी का गरंटी है देश पहले तीज बैश्विक के कौनों में अपना जगा ले लेगा यह पक्ता जगा ले लेगा आज जो साड़े तेरा खरोड गरीबी से बहार आयोए लोग हैं वो एक प्रकर्द मद्दम्बर की ताकत बन जाते हैं जब गरीब की खरीच सक्ति बढ़ती है तो मद्दम्बर की प्यापार शक्ति बढ़ती है जब गाओं की खरीच सक्ति बढ़ती है तब कश्बे और शहर की आर्थिक वबस्ता और तेजगती से दोरती है और यही interconnected हमारा अर्थ चक्र होता है हम उसको बल लेकर के आगे करना चाहते हैं मेरे प्यारे परिवार जनों शहर के अंदर जो कमजोर लोग रहते हैं बिना घर को मुसिबत रहती है मद्नमबर के परिवार अपना खुद का घर का सपना देख रहे हैं हम उसके लिए भी आने वाले कुछ सालों के लिए एक योधना लेकर के आ रहे हैं अब जिसमें ऐसे मेरे परिवार जन जो शहरों में अपना घरों में रहते हैं लेकिक किराए के मकान पे रहते हैं जुगी जोपड़ी में रहते हैं चान में रहते हैं unauthorized colonies में रहते हैं ऐसे मेरे परिवार जन अगर अपना मकान बनाने चाहते हैं तो बैंक से जो लोन मिलेगा उसके ब्याज के अंदर रहाद दे करके लाखों रुप्यों की मदद करने का हमने निर्णे किया है मेरे मददमबर के परिवार को जब बढ़ नाँ किया सीमां बढ़ जाती है तो सबसे बड़ा लाख सैलरी क्लास्स को होता है मेरे मददमबर को होता है इंटरनेट का डेटा बहुत मेंगो था 2014 के पहले अग दुनिया का सबसे सस्ता इंटरनेट का डेटा का खर्चा हो रहा है हर परिवार के पैसे बच रहे हैं मेरे प्यारे परिवार जनो विश्व कोराना के बाद अभी तक उफर नहीं पाया है युद्धने फिर एक नहीं मुसिबत पादा की है आज दुनिया महंगाई के संकर से जूज रही है पूरी दुनिया की अर्थे ववस्ता को महंगाई ने दबोच के रखा है हम भी दुनिया से जिन सामान की जरुद होती है लाते हैं तो हमें सामान तो इंपोर्ट करते हैं हमा भारत ने महंगाई को नियंत्रित रखने के लिए बर्सक प्रयास किये पिछले कालखन की तुलना में हमें कुछ सभलता भी मिली है लेकिन इतने से संतोस नहीं मान सकते दुनिया से हमारी चीज़ी अच्छी है इतने बात से हम सोच नहीं सकते मुझे तो मेरे देश वाज़ को महंगाई की ताक बोज कम से कम हो इस दिक्षा में और भी कदम उठाने हैं और हम उस कदम को उठाके रहेंगे मेरा प्रयाफ निरंतर जारी रहेंगा मेरे प्यारे परिवार जनों आज देश अने एक शमताओं को लेकर के आगे बढ़ रहा है देश आधुलिकता की तरफ आगे बढ़ने के लिए काम कर रहा है आज देश रिन्यूबल हेनर्जी पर काम कर रहा है आज देश ग्रीन हाइडरोजन पर काम कर रहा है देश की स्प तरे भारत बुलेट ट्रेल भी आज देश के दर काम कर रही है गाउं गाउं पक्की सड़के बन रही है तो इलेक्ट्रिक बसे मेट्रों के रचना भी आज देश में हो रहे हैं आज गाउं गाउं तक इंटरनेट पूंच रहा है तो पॉंटम कंप्पूटर के लिए के भी देश कर रहता है नेनो इल्यान नेनो डीएपी उस पर काम हो रहा है तो दूसरे तरफ जैवी खेती पर भी हम बलदर रहे हैं आज किसान उत्पाजक संग एप्यों का निर्मान हो रहा है तो हम सेमी कंडुक्टर का भी निर्मान करने के लिए चाह रहे हम दिव्यांग जनों के लिए एक सुगम भारत के निर्मान के लिए काम करते हैं तो हम परालंपिक में भी हिंदुस्तान का तिरंगा जंडा घार लेक लिए मेरे दिव्यांग जनों को सामर्थ हुआने बना रहे हैं हम खिलाडियों को स्पेशल ट्रेनिंग दे रहे हैं कि आंच कैसे आज बारत है पुरानी सोल पुराने दहरे को छोड़कर किल क्रस्यों को तएक करें ौक सो प्राप्त करने कि रियानार से अचनल रहा है और जैंब्य के कहता हूं कर्या जिसका से लान्यास हमारी सरकार करती हैं उसका उठहर्ण भी हमारे कालखनमे करते हैं इन दिनों जो में चलानियत कर रहा हूं न आप लिख के रखिए उसके उद्धातन भी आप सबने मेरे नसिब में ही छोड़े हुए है हमारी कारे संस्कृरी जी बड़ा सोचना दूर का सोचना सरवजन हिताय सरवजन सुखाय सोचना ये हमारी कारे खैली रही है अगसोज से भी जादा शंकल्ठ से भी जादा हाँचिल कैसे करना इस उर्जा के साथ हम काम करते हैं हमने आजहादी की काल महोत्सों में 75,000 अमरीज सरोवर बनारे का संगलप किया था उस समय हमने हर जिले में 75,000 अमरीज सरोवर की कापना की थी लेकिन आज करीब करीब 75,000 अमरीज सरोवर का काम निर्मान हो रहा है यह अपने आप में बहुत बिड़ा काम हो रहा है जन शक्ति और जल शक्ति की ताकत हारत के परियावरन के रख्षा में भी काम आने वादी है अठारा जार गाउं तक बिजली पहुँचाना जन तंक बेन खाते खोलना बेटियों के लिए साउचाले बनाना सारे टार्गेट समय के पहले पूरी शक्ति से पूरे करेगा और जब बारत ठान लेता है तो उसे पूरा करके जाता है यह हमारा ट्रेक रकॉड कहता है दो सो करोर वैक्सिनेशन का काम दुनिया हमें जब पुझति हैं दो सो करोर चुनती है उनकी आँखे फड़ जाती है इतना बड़ा काम कि मेरे देश के अंगेनवाडी वरकर हमारी आसा वरकर हमारी हेल्थ वरकर उन्होंने करके दिखे यह मेरे देश का सामरत है फाउजी को रोल आउट किया दुनिया में सबसे तेज गती से फाउजी रोल आउट करने वाला मेरा देश है 700 जेदिक जिलों तक हम पहुँच चुके हैं और अब 6G की भी तैयरी कर रहे हैं हमने ताज़फोर्ट बना दिया है रिन्यूबल एनर्जी हम तार्गेट से पहले चले हैं हमने रिन्यूबल एनर्जी 2030 का जो तार्गेट तैय किया था 21-22 पे इसको पुरा कर दिया हमने इचेलों में 20% ब्लेंडिंग की बात कही थी वो भी हमें समय से पांच साल पहले पुरा कर दिया हमने 500 बिलियन डॉलर के एक्सपोर्ट की बात की थी वो भी समय के पहले 500 बिलियन डॉलर से ज़्यादा कर दिया हमने ताई कि यह हमारे देश में पतीस साल से चर्टा हो रही थी कि देश में नई सौंसद बने पारणा में का कोई सत्र ऐसा नहीं था नई सौंसद गे यह मोदी है समय के पहले नई सौंसद बना करके रख दिया मेरे पहले धाई के न ये ताकाम करने वाली जरकार है, निर्धारिज लच्छों को पार करने वाली जरकार है, ये नया भारत है, ये आप मविश्वात से भरा हुआ भारत है, ये संकल्पों को चरितार करने के लिए जी जान से जुटा हुआ भारत है, और इसलिए ये भारत न रुकता है, ये भारत न ठकता है ये भारत न हापता है और नहीं ये भारत हारता है और इसलिए मेरे प्यारे परिवार जोनो आर्थिक शक्ती भड़ी है तो हमारी शामरीक शक्ती को भी एक नई ताकत बिली है हमारी सीमा पहले से अधिक सुरक्षित हुई है और मेरे सीमा पर बैटे हुए मेरे जबान जो देश की सिमाओं की रक्षा कर रहे हैं और मेरे देश के अंतरिक सुरक्षा के समालने वाले युनिफर्म फोर्सी में आज़ादी के इस पावन परवपर उनको भी अनेक अनेक बधाई देते हुए मेरी बात को आगे बढ़ाता हुँ सेना का अधिकरन हो हमारी सेना युवा बने हमारी सेमा बैटल के लिए रेड़ी युद्य योग्य बने इसलिए निरंतर रिफॉम का काम आज हमारी सेना में हो रहा थैं मेरे प्यारे परिवाद जनों आए दिन हम लोग सुना करते थे यहां बम धमाका हुआ वहां बम धमाका हुआ हर जगा पे लिखा हुआ रहता था कि इस बैट को मच्छुना एनाउंस्मेंट होते रहते थे आदेश सुरक्षा के अनुभूती कर रहा है और जब सुरक्षा ह होती है तो प्रगति के नए अर्मान हम पूरे कर सकते हैं उसको लिए सीरियल बम धमाके का जमाना बीते हुए बात हो गई है निर्दोशों के जो मौत होते थे तो बीते हुए कल की बात हो गई है आज देश में आतंकी हमलों में भारी कमी आई है नकसल प्रभाविल छेत्रों में भी बहुत बड़ा बडलाव आया है बहुत बड़ा परिवर्तन का एक बातावरन बना मेरे प्यारे परिवार जनो प्रगेति के हर चीज में लेकिन जब पेंटी फोर्टी सेवन हम एक विक्सित भारत का सपना ले करके चल वह है तब और वो सपना नहीं एक सो चालिस करोर देश वाजियों का संकल्प है और उस संकल्पों सित्य करने के लिए परिश्रम की पराकाष्टा भी है और उसकी सबसे बड़ी ताकत होती है वो राष्ट्रिय चरित्र होता है दुनिया में जिन जिन देशों ने प्रगति की है दुनिया में जो जो देश सं कटों सो वो पार करके निकले हैं उस हर के अवसमे हर चीज के साथ साथ एक महत्वपूर्ण कैटलिक एजन रहा है वो राष्ट्रिय चरीत्र रहा है और हमें राष्ट्रिय चरीत्र के लिए और बल देते हुए हमें आगे बढ़ना होगा हमारा देश हमारा राष्ट्य चरित्र ओजस्वी हो तेजस्वी हो पुर्शार्थी हो पराकभी हो प्रखर हो यह हम सबका सामुहिक दाईत्व है और आने वाले पचीश साल हम एक ही मंत्र को लेकर चले कि हमारे राष्ट्य चरित्र के सिर्मोर होना चाहिए एकता का संदेश भारत की एकता को जीना भारत की एकता को आँचाए न ऐसी मेरी भाशा होगी न ऐसा मेरा कोई कदम होगा हर पल देश को जोडने का प्रयास मेरी तरब से भी होता रहेगा भारत की एकता हमें सामर्थ देती है उत्तर हो दक्चिन हो पुरब हो पतिम हो गावो शहर हो पुरूस हो नारी हो हम सबने एकता की भाव के साथ और विवित्ता भरे देश में एकता का सामर्थ होता है और दूसरी महत्त्र की बात मैं देख रहा हूँ अगर 2047 में हमें हमार देश को दिख्सित भारत के रुप में देखना है तो हमें स्रेश्ट भारत के मंत्र को जीना होगा हमें चरितार करना होगा अब हमारे प्रोडक्शन में मैंने 2014 में कहा था जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट दुनिया के किसी भी टेबल पर मेकिन इंडिया चीज हो तो दुनिया को विस्वाथ होना चाहिए इससे बहतर दुनिया में कुछ नहीं हो सकता है यह अल्टिमेट होगा हमारी हर चीज हमारी सर्वीसिज होगी तो स्रेश होगी हमारी संस्ताय होगी तो स्रेश्ट होगी हमारी निड़े प्रक्रिया होगी तो स्रेश्ट होगी यह स्रेश्ट का भाव लेकर कहबें चलना होगा तीसरी बात है कि देश्ट में आगे बढ़ाने के लिए एक अतिरिक शक्ति का सामर्त भारत को आगे ले जाना वाला है और वो है विमेन लेट डेवलोप्मेंट आज भारत गर्व से कह सकता है कि दुनिया में नागरी कुड्डे में अगर किसी एक देश में सबसे ज़दा विमेन पाइलोट है तो मेरे देश में है आज चंद्रयान की गतिव हो मून मिशन की बात हो मेरी विमेन साइंटिस उसका नेत्रुत्व कर रहे हैं आज विमेन सेल्फ हेल्फ गूप हो मेरी दो लाख दो करोड दो करोड लगपती दीजी का लक्ष लेकर के आज विमेन सेल्फ हेल्फ गूप के हम काम कर रहे हैं हम हमारी नारी सक्ति के सामरतों को बढ़ावा देते हुए विमेन लेट डेवलप्मेंट के और जब G20 में मैंने विमेन लेट डेवलप्मेंट के वीशव को आगे बढ़ाया है तो पुरा G20 समो इसके महत्वए को स्विकार कर रहा है और उसके महत्वए को स्विकार करके वो उसको बहुत बल दे रहे हैं उसी प्रकार से भारत विवित्ताओं से भरा देश है असंतुलिस विकास के हम शिकार रहे हैं मेरा पराया का करण हमारे देश के कुछ हिस से उसके शिकार रहे हैं अब हमें Regional aspirations को संतुलित विकांस को बल देना है और Regional aspirations को लेकर के उस बावना को हमें सनमान देते हुए जैसे हमारी भारत मा का कोई हमारा शरीर का कोई अंग अगर अविक्सित रहे तो हमारा शरीर विक्सित नहीं माना जाएगा हमारा सरीर का कोई अंग जुरुबल रहे तो हमारा सरीर स्वस्ता नहीं माना जाएगा वैसे ही मेरी भारत माता उसका कोई एक भूभाग भी समाज का कोई तपका भी अगर जुरुबल रहे तो मेरी भारत माता समर्त हैं स्वस्ता हैसा बैट करें कि हम नहीं बैट सकते हैं और इसलिए रीजिनल एक्स्पुरेशन को हमने एड्रेस करने के आवस सकता है और इसलिए हम समाज का सरवांगी धिकास हो सरवत पर्शी विकास हो उभाग के हर खेतर को उसके आप titre को खिलने का अवसर मिले उद्धिशा में आगे बढ़ना चाहते हैं मेरे प्यारे परिवार जनों भारत नदर अब डिमोक्राइशी है भारत मोडल अब डाइवरसिटी भी है भाचाय अनेक हैं बोली आनेक हैं परिजान अलेक हैं विविद्दाए बहुत है हमने उन सारे लोगो सारों को अधार पर आगे बढ़ना है मेरे प्यारे परिवार जनों बेस के जब मैं एकता की बात करता हूं तब अगर गटना मनिपूर में होती है तो पीड़ा महराष्ट में होती है अगर बाड़ा साम में आती है तो बैचेन केरला हो जाता है दुनी इंदिसान के किसी भी हिस्से में कुछ भी हो हम एक अंगांगी भाव की अनुभूति करते हैं मेरे देश की बेटियों पर जुल्म नहों यह हमारा सामाज्यक विदाईत्व है यह हमारा पारिवारिक दाईत्व भी है और यह देश के नाते हम सब का दाईत्व है आज जब अफगानिस्थान से ग जब आप दुनिया के किसी देश में कोवीड के काल में मेरा कोई शिख भाई लंगर लगाता है भूकों को खिलाता है और दुनिया में वाहवाई होती है तो हिंदुस्तान का सीना चौड़ा हो जाता है मेरे प्यारे प्यरिवार जनो हमारे लिए जब नारी सम्मान की बात करते हैं मुझे अभी एक देश में दौरा कर रहा है तो वहाँ एक बहुत ही सीनियर मिनिस्टर उसने मुझे एक सवाल पूछा उसने कहा आपके हाँ बेटियां साइंस और इंजिनिरिंग के विशों की पढ़ाई करती है क्या उसमें कहा आज मेरे डेश में लड़कों से ज़्यादा बेटियां आज स्टेम स्टेम हैंने साइंस टेकनोलोजी इंजिनिरिंग और मैथ अधिक्तम भाग मेरी बेटियां ल आज हमारे देश का देख रहा हैं, मेरे प्यारे परिवार जनों, आज दस करोर महिला आए है, विमेंट सेल्फ हेल्फ में गुरुडी जुड़ी हुई है, और विमेंट सेल्फ हेल्फ के साथ आप गाउं में जाएंगे, तो आपको बैंक वाली दीदी मिलेगी, आपको आंग लगपती दीजी बनाने का, गाउं में दो करोर लगपती दीदान, और इसके लिए एक नया अभिकम लिएगा, साइंस और टेक्नलोजी हमारे गाउं के महलाओं का भी सामर्त देखता हूं मैं, और इसलिए हम एक नई योजरा सोच रहे हैं, कि हमारे अग्रिकल्टर सेक्ट देंगे, और हजारों ऐसे विमेन सेलफ हेल्ट गूप को भारत सरकार ड्रोन देंगी, ट्रेनिंग देंगी, और हमारे अग्रिकल्चर के काम में ड्रोन की सेवाए उपलब्द हो, इसके लिए हम सुरुवाद करेंगे, प्रारम हम, 15,000 विमेन सेलफ हेल्ट गूप के द्वा ये ड्रोन की उडान का हम आरम कर रहे हैं, मुझे विश्वास हैं कि इसके कारण हमारे परिवार जनों का, मेरे प्यारे परिवार जनों, आज देश आधुनित्ता की तरफ बढ़ रहा है, हाईवे हो, रेलवे हो, एरवे हो, आईवे हो, इनफर्मेशन वेच, वाटर वेच हो, कोई शेत्र ऐसा नहीं है, जिस शेत्र को आगे बढ़ाने की दिसा में, आज देश काम न करता हो, किछले 9 वरस में, कत्रियक खेत्रों में, हमने आधिबहत्य खेत्र में, हमारे पहाड़ी खेत्र में, विकास को बहुत बर्ज़ दया है, हमने पर्मत माला, भारत माला, एसी योजनाओं के द्वारा, समाच के उस वर्द को हमने बल दिया है, हमने केस की पाइपलाइन से हमारे पुर्वी भारत को जोडने का काम किया है हमने अस्पतालों की संग्या बढ़ाई है हमने डॉक्टर की सीटे बढ़ाई है ताकि हमारे बच्चे डॉक्टर बने का सपना पुरा कर सके हमने मात्रु भाषा में पढ़ाने पर बल दिया है अब मात्रु भाषा में वो पढ़ा ही करसे के उद्धिशा में है और मैं भारत की सुप्रिम कोड का भी धन्यवाद करता हूँ कि भारत की सुप्रिम कोड ने कहा है कि आप जो judgment देंगे उसका जो operative part होगा वो जो अदावत में आया है उसकी भाषा में उसको प्लब्द होगा बात्रू भाषा का महात्मय आज बढ़ रहा है मेरे प्यारे परिवार जनो आज तक हमारे देश के जो border village है हमने vibrant border village का एक कारकम शुरू किया है और vibrant border village अब तक इसके लिए कहा जाता था देश के आखरी गाउं हमने उस पूरी सोच को बदला है वो देश का आखरी गाउं नहीं है सीमा पर जो नजर आ रहा है वो मेरे देश का पहला गाउं है अगर सुरज उखता है पुरब में तो उस तरब के गाउं में पहली सुरज की किरनाती है अगर सुरज ढलता है तो इस तरब के गाउं में आखरी कीरन उसको अलाब मिलता है ये मेरे पहले गाउं है और मेजे खुसी है कि आज मेरे इस कारकम के विशेश महमान ये जो पहले गाउं है सीमावर्ती गाउं है उसके 600 प्रधान आज इस लाल किले की पाचीज के इस महत्वपुर्ण कारकम का हिस्सा बनने के लिए आये पहली बार वो इतनी दूर तक आये हैं नए संकल्प और सामर्थ के साथ जुड़ने के लिए आया है मेरे प्यारे परिवार जुनों हमने संतुलिक विकास के लिए एस्परेशनल डिस्टिक एस्परेशनल ब्लॉक की कलपना की अर आज उसके सुख़त प्रणा मिल रहे हैं आज राज्ये के जुप नॉर्मल परामिटर्स है जो एस्परेशनल डिस्टिक का भी बहुत पीछे थे वो आज राज्ये में भी अच्छा करने लगे हैं अज मैंजी विश्वास है कि आने वाले दिनों में यह हमारे आकांची जिल्या हमारे आकांची बॉल अवश्य आग और भारत स्रेश्ट्रक्ता की तरफ बल्दें इस रहा कहा था था विमेंडेंडेले लेट डिफ्लमेंट की वहने बात कही ठी और मैं आज एक बात और कहना चाहता हूं कि हम जैसे रीजुनल एक्पेरेशन मैंने चौत्य बात कही थी पांची महारे वाहतों की बात हो और भ भूमिक आदा करें और आज कोरुना के बाद में देख रहा हूं जिस प्रकार के संकर की घड़ी में देश में दुनिया की मदद की उसका परिड़ाम है कि आज दुनिया में हमारा देश एक विश्व मित्र के रूपे विश्व का अतूट साथी के रूपे आज मेरे देश की पहचान बनी है हमें जब विश्व मंगल की बात करते हैं तब भारत का मूल भूत विचार है उस विचार को हम आगे बढ़ाने लोग है और मुझे खुजी है कि आज अमेरिकी सांसत के भी कई चुने हुए गणमान्य प्रतिनिती भी आज हमारे पंदर अगस के इस आउसर में हमारे बीच में मौझूद है भारत की सोच कैसी है अब विच्व मंगल की बात को कैसे आगे बढ़ाते हैं अब देखिए हम जम सोचते हैं तो क्या कहते हैं हमने दुनिया के सामने यह दर्शन रखा है और दुनिया उस दर्शन को लेकर करके हमारे साथ जूट रही है हमने कहा वन सन वन वर्ल वन ग्रीड रिन्यूबल अनर्जी के ख्षेतर बहुत बड़ा हमारा स्टेटमेंट है अग दुनिया उसको स्विकार कर रही है कोविड के बाद हमें दुनिया को कहा हमारा एप्रोज होना चाहिए वन अर्फ वन हेल्फ समस्याओं का समादान तब होगा जब मानव को पच्छू को पउधे को बिमारी के समझ में समान रूप से एड्रेस किया जाएगा तब जाकर करेंगे हमने G20 समीट के लिए दुनिया के सामने कहा आए वन वर्ल वन फैमिली वन फ्यूचर इस सोच को लेकर के चल रहे हैं हमने क्लाइमेट को लेकर के दुनिया जो संकर से जूज रही है हमने रास्ता दिखाया है लएफ मिशन लॉँच किया है लाइफ स्टाइल फॉर एन्वार्मेंट हमने दुनिया के सामने इंट्रेस्ल सोलार अलायांस बनाया और आज दुनिया के कई देश इंट्रेस्ल सोलार अलायांस का हिस्सा बन रहे हैं हमने बाव डार्वर्सिटी का महत्व देखते हुए बिग कैट अलाइंस की व्यवस्ता को हमने आगे बढ़ाया है हमने प्राकृतिक अब्दा के कारण ग्लोबल वार्मिक के कारण इंफ्रासेक्टर का जो उप्षान होता है उसके लिए गुर्गामी व्यवस्ताओं की जबुरत है हजले कॉलिशन पोर डिजास्टर रेजिलियन इंफ्रासेक्टर सीडी आराई एक समाधान के रुपे दुनिया को दिया है बिश्वा आज समुद्रों को संगर्स का केंदर मना रहा है तो अब हमने दुनिया को सागर का प्लेटफॉर्म दिया है जो वैश्विक समुद्रिक्षान्ति की गारंटी बन सकता है हमने पारंपारिक चिकित सापध्धेश्यों को बल लेते हुए डबली ओचा का एक ग्लोबल लेवल का सेंटर हिंदुस्तान में बनाने की दिशा में काम किया है हमने योग और आयुष के द्वारा विश्व कल्यार और विश्व के स्वस्तता की दिशा में काम किया है और आज भारत विश्व मंगल की मजबूत नीव डाल रहा है इस मजबूत नीव को आगे बनाना हम सब का काम है हम सब की जिम्यवारी है मेरे प्यारे परिवार जनो सपने अनेक है संकल्प साब है नीतियां स्पस्ट है नियत के सामने कोई सवाल या निशान नहीं है लेकिन कुछ सचाईयों को हमें स्विकार करना पड़ेगा और उसके समादान के लिए मेरे प्रिवार जनो मैं आज लाल किले से आपकी मदज बांगने आया हूँ मैं लाल किले से आपके आशिरवाद मांगने आया हूँ क्योंकि पिछले सालों मैंने देश को जो समझा है देश की आवस्ष्टाओं को जो मैंने परखा है और अनुभव के आधार पर मैं कह रहा हूँ कि आज गंबीरता पुर्वत उन चीजों को हमें लेना होगा रत्ती भर भी हमें रुकना नहीं है पीशे नियट नहीं और इसके लिए सुचिता पारदर्शिता और निस्पक्षता यह पहली आवजबूती की जरुरत है हमें उस मजबूती को जितना जादा खाथ पानी दे चाहएं सहुस्ताओं के माद्डन दे चाहएं नागरिक के नापने सकते हैं परिवार के नापने सकते हैं ये हमारा सामुहिक दाईत्व होना चाहिए और इसलिए पिछले 75 साल का इतिहाद देखिए भारत के सामर्थे में कोई कमी नहीं थी अरे जो देश कभी सोना की चिडिया कहा जाता था वो देश क्यों न फिर से उस सामर्थे को लेकर के खड़ा हो सकता है मेरा अतूर्ट विस्वाथ से साथियो मेरे पियप परिवार जनो मेरा अखंड अतूर्ष एक निष्ट विस्वाथ है कि 2047 में जब देश आजादी के सो साल मनाएगा मेरा देश विक्सिद भारत बन के रहेगा और ये मैं मेरे देश के सामर्थ के अधार पर कह रहा हूँ मेरे उपलब्द संसादरों के अधार पर कह रहा हूँ ऐसे घर कर गई है हमारी समाज ववस्ता का ऐसा हिस्सा बन गई है कि कभी कभी तो हम आँख भी बंद कर देते हैं अब आँख बंद करने का सबय नहीं है अगर सपनों को सिद्ध करना है संकल्प को पार करना है तो हमें ये आँख में छोली बंद करके आँख में आँख मिलां करके तीन बुराईयों से लड़ना बहुत समय की मांग है अमारे देश की सारी समझाओं की जड़ में प्रस्टाचार ने दिमक की तरह देश की सारी व्यवस्ताओं को देश के समर्थ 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 को पूरी तरह नोच लिया है प्रस्टाचार से मुक्ती प्रस्टाचार के खिलाब जंग हर जी काई में हर ख्षेत्र बैए और मैं देश वासियों मेरे प्रिये परिवार जनों ये मोदी के जीवन का कमिट्मेंट है कि मैं प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई लड़ता रखूँगा दूसरा हमारे देश को नोच लिया है परिवार बाद ने इस परिवार बाद ने देश को जिस प्रकार जे जकड के रखा है उसने देश के लोगों के हक चिना है और तीसरी बुराई तुस्ट्री करन की है ये तुस्ट्री करने भी देश के मुल्फुचिंतन को देश के सर्वसमास बैशर हमारे राष्ट्रे चरित्र को दाग लगा दिये हैं तैस नैस कर दिया है इन लोगों ने और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों इसलिए मेरे प्यारे परिवार जनों हमें इन तीन गुराईयों के खिलाफ पूरे सामर्थ के साथ लड़ना है प्रस्ट्राचार परिवारबाद तुस्ट्री करन ये चुनोतियां हमारे ये ऐसी चीजे पनपी है जो हमारे देश के लोगों का जो आकांचा है उसका दमन करती है हमारे देश के कुछ लोगों के पास जो छोटा पोटा सामर्थ है उसका शोशन करती है ये ऐसी चीजे है जो हमारे लोगों के आशा आकांचाओं को सवाल या निसान में गार देती है हमारे गलीब हो हमारे दलीत हो हमारे पिछडे हो हमारे पसमांदा हो हमारे आदिवासी भाई बहन हो हमारी माताई बहने हो हमने सबने उनके हकों के लिए इन तीन बुराईयों से मुक्ति पानी है हमें प्रस्टाचार के खिलाब एक नफरत का बाहूल बनाना है जैसे गंड़की हमें नफरत परदा करते हैं मन में गंड़की पसंद नहीं है ये सारवजनिक जीवन की इससे बड़ी कोई गंड़की नहीं हो सकती और इतने हमारे स्वचता भियान को एक नया मोड ये भी देना है कि हमें प्रस्टाचार से मुक्ति पानी है सरकार टेकनोलोजी से प्रस्टाचार की मुक्ति के लिए बहुत प्यास कर रही है आपको जानकर कहरानी होगी इस देश में पिछले नव साल में एक काम मैंने ऐसे किया आकरा सुने को तो लोग है कि मुदी ऐसा करता है जैसे दस करोड लोग करीब करीब जो गलत फाइदा उठाते थे वो मैंने रोड दिया तो आप में से कोई कहेगा आपने लोगों से नया कर दिया जी नहीं ये दस करोड वो लोग थे जिनका जन्म ही नहीं हुआ था और उनके नाम पर उनके वीड़ो हो जाते थे वो वृद्ध हो जाते थे वो दिव्यांग हो जाते थे फाइदे लिए जाते थे दस करोड़े से बे नामी जो चीजे चलती थी उसको रोकड़े का पवित्र काम प्रस्ताचारियों की संपत्ति जो हमने जब्त किये थे वो पहले की तुल्ला में 20 गुना जादा की है मेरे प्यारे परिवार जनों यह आपकी कमाई का पैसा लोग लेकर भागे थे बीस गुना जादा संपत्ति को जब्त करने गा और इसले लोगों की मेरे प्रस्ताचार के खिलाप की लड़ाई को आगे बढ़ाना है हमारे सरकारी व्यवस्ता ले पहले केमेरा के सामने तो कुछ हो जाता था लेकिन बाद में चीज़ें अटक जाती थी हमने पहले की तुर्णा में कई गुना जादा अदालत में चार सिट की है और अब जमानते भी नहीं मिलती है वैसी पक्की दवस्ता को लेकर के हम आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि हम इमानदारी से ब्रस्ताचार के खिलाप रड़ रहे हैं हाज परिवारवार और तुष्टिकरन इसने देश का बहुत बड़ा दुर्भागी किया है अब लोगतंत्र में यह कैसे हो सकता है कि पॉलिटिकल पार्टी और मैं विशेद बल दे रहा हूं पॉलिटिकल पार्टी आज मेरे देश के लोगतंत्र में ऐसी विकृति आई है जो कभी भारत के लोगतंत्र को मजबूति नहीं दे सकते और वो क्या है विमारी परिवार बादी पार्टी है और उनका तो मंत्र क्या है पार्टी इनका तो जीवन मंत्र यही है कि उनकी पॉलिटिकल पार्टी उनका राजनितिक दाल परिवार का परिवार के द्वारा और परिवार के लिए परिवारवाद और भाई भतिजावाद प्रतिभाओं के दुश्मन होते हैं योग्यता को नकारते हैं सामर्फ़ को स्विकार नहीं करते हैं और इसलिए परिवारवाद इस देश के लोगतंत्र की मजबूति के लिए उसकी मुक्ति जरूरी है सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए हर किसी को हक मिले इसलिए और सामाजिक न्याय के लिए भी ये बहुत अज़वाद उसी प्रकारते तुश्टी करण तुश्टी करण ने सामाजिक न्याय का सबसे बड़ा नुक्सान किया अगर सामाजिक न्याय को तबाग किसे ने किया है तो ये तुश्टी करण की सोच तुश्टी करण की राजनिती तुश्टी करण का सरकारी योजनाओं का तरीका इसने सामाजिक न्याय को मौत के उतार दिया है और इसलिए हमें तुष्ट्रिकरान प्रस्टाचार यह विकास का सबसे बड़ा दुश्मन है अगर देश विकास चाहता है देश 2047 विक्सित भारत का सपना का साकार करना चाहता है तो हमारे लिए आवश्चक है कि हम किसी भी हालत में देश में प्रस्टाचार को सहन नहीं करेंगे इस मूड को ले करके चलना चाहिए मेरे प्यारे परिवार जनों हम सबका एक बहुत बड़ा महत्वपुन दायत्व है आपने जिस प्रकार से जिंदगी जी है हमारे आने वाली पीडी को ऐसी जिंदगी जीने के लिए मजबूर करना यह हमारा गुना है यह हमारा दायत्व है कि हमारे आने वाली पीडी को हम ऐसा सम्र्द देश दें ऐसा संतुलिद देश दें ऐसा सामाजे गिन्याय की दरोहर वाला देश दें ताकि छोटी छोटी चीजों को पाने के लिए उन्हें कभी भी संगर्ष न करना पड़े हम सभी का कर्तव्य हर नार्गिक का कर्तव्य है और यह अमरित काल कर्तव्य काल है हम कर्तव्य से पीछे नहीं उर सकते हैं हमें वो भारत बनाना है जो पुझ बापू के सपनों का था हमें वो भारत बनाना है जो हमारे स्वातंत्र सेदानियों का सपना था हमें वो भारत बनाना है जो हमारे वीर सहीदों का था हमारी विरांगनाओं का था जिन्होंने मात्र भूमी के लिए अपना जीवन दे रिया तो मेरे प्यारे परिवार जनों मैं जब 2014 में आपके पास आया था तब 2014 में मैं परिवर्तन का वादा लेकर के आया था 2014 में मैंने आपको बादा किया था मैं परिवर्तन लाओंगा और 140 करोर मेरे परिवार जन आपने मुझे भरोसा किया और मैंने विश्वास पूरा करने की कोशिश थी रिफॉर्म पर्फॉर्म ट्रांस्फॉर्म वो पांच साल जो वादा था वो विश्वास में बदल गया क्योंकि मैंने परिवर्तन का वादा किया था reform perform transform के द्वारा मैंने विस्वादे को विस्वाद में बदल दिया कठोर परिशम किया है देश के लिए किया है शान से किया है सिर्वर सरफ nation first रास्त सर्वपरी इस भाव से किया है 2019 में पर्फॉर्मंस के अधार पर आप समन मुझे फिर से आशिरवाद दिया परिवर्तन के अबादा मुझे आहां ले आया पर्फॉर्मंस मुझे दुबारा ले आया और आने वाले पांच साल अभूत्वव विकास के है 2047 के सपने को साकार करने का सब से बड़ा स्वाणिम पल आने वाले पांच साल है और अगली बार 15 अगस को इसी लाल के लिए से मैं आपको देश की उपलब्वियां आपके सामर्थ आपके संक्यल पर उसमें हुई प्रगती उसकी जो सफलता है उसके गवरवगान उससे भी अधिक आत्म विश्वात के सामने आपके सामने में प्रस्तूस करूँगा मेरे प्यारे प्रिये जनों मेरे परिवार जनों मैं आप मैंसे आता हूँ मैं आपके बीच से निकला हूँ मैं आपके लिए जीता हूँ अगर मुझे सपना भी आता है आपके लिए आता है अगर मैं पसीना भी बहाता हूँ तो आपके लिए बहाता हूँ क्योंकि इसलिए नहीं कि आपने मुझे दाइट को दिया है मैं इसलिए कर रहा हूँ कि आप मेरे परिवार जन है और आपके परिवार के सदस्थ सके नाथे मैं आपके किसी दुख को देख नहीं सकता हूँ मैं आपके सपनों को चूर-चूर होते नहीं देख सकता हूँ मैं आपके संकल्प को सिद्धी तक ले जाने के लिए आपका एक साथी बन करके आपका एक सेवक बन करके आपके साथ जुड़े रहने का आज़ादी के लिए जूजने का मैं संकल्प लेकर के चला हुआ इंसान हूँ और मुझे भी स्वात है हमारे पुर्वजों ने आज़ादी के लिए जो जंग लड़ा था जो सपने देखे थे वो सपने हमारे साथ है आजाजी के जंग में जिनों ने बलिजान दिया था उनके आशिरवान हमारे साथ है और 140 करोर देशवाचियों को एक ऐसा आउसर आया है ये आउसर हमारे लिए एक बहुत बड़ा संबल लेकर के आया और इसलिए मेरे प्यारे पिये जनों आज जब मैं अमरित काल में आपके साथ बात कर रहा हूँ ये अमरित काल का पहला वर्ष है ये अमरित काल के पहले वर्ष पर जब मैं आप से बात कर रहा हूँ तो मैं आपको पुरे विश्वात से कहना चाहता हूँ चलता चलाता काल चक्र चलता चलाता काल चक्र अम्रित काल का भाल चक्र सब के सपने अपने सपने सब के सपने अपने सपने पन पे सपने सारे सब के सपने अपने सपने पन पे सपने सारे धीर चले भीर चले धीर चले भीर चले चले युवा हमारे भीर चले युवा हमारे नीती सही रीती नही गती सही राहन नही चुनोट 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 मेरे प्यारे परिवार जड़े हिंदुस्तान के कौने कौने में बैटे हुए मेरे परिवार जड़े दुनिया के कौने कौने में जाकर के बसे हुए मेरे परिवार जड़े आप सब को आजादी के पावन पर्वकी फिर एक बार मैं बहुत बहुत शुक्षक कामृणाय देता हूँ और ये अमरत काल हम सब के लिए करतब काल है ये अमरत काल हम सब को माभारती के लिए कुछ करगुजारने का काल है आजादी का जब जंग चल रहा था हाथ है 1947 के पहले जो पीडी ने जन्म लिया था उन्हें देश के लिए मरने का मोका मिला था वो देश के लिए मरने के लिए मोका नहीं छोड़ते थे लिएकि हमारे नसीम में देश के लिए मरने का मोका नहीं है लेकिन हमारे लिए देश के लिए जीने का ये इस से बड़ा कोई आउसर नहीं होता हमें पल पल देश के लिए जीना है इसी संकल्प के साथ इस अमरितकाल में 140 करोर देश वाओं के सपने संकल्प नीबनाने है 140 करोर देश वाओं के संकल्प को सिद्धी में भी परिवर्तित करना है और 2047 का जब तिरंगा जन्दा फैरेगा तो विश्वा एक विख्षित भारत का गुंगान करता होगा इसी विश्वास के साथ इसी संकल्प के साथ मैं आप सबको अनेक अनेक सुप्तामनाय देता हूँ बहुत बहुत बधाई देता हूँ जैहिन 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 बारत माता की बारत माता की बन्देग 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 बन्द तो देखें लाल किले की प्राचीर से प्रधान अन्फिनरेंद्र मोदी का ये भाशन ये संभोधन देश की जरता के नाव आप सभी सुन रहे थे सततर बास, स्वाधीन तादबास, आप सभी को एक बार फिर से फर्स न जाकि और से जश्ने आजादी की धेरो धेरो शुब काम नाएं प्रधान मंत्री के संभोधन के कुछ हाईलाइट सब आपने सुने होंगे प्रधान मंत्री ने सभी को मेरे परिवार जन कहे कर संभोधित किया और थ्रूआउट उनके संभोधन उन्होंने इसी तरह से देश की जनता को संभोधित किया लोगतंत्र की जनिनी है भारत ये बात उन्होंने कही शुरुबात इसके साथ की और कहा कि किस सरहा से विश्व गुरू बनकर भारत पूरे विश्व में नए आयाम सापित कर रहा है जी ट्वेंटी का जिक्र किया जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत को मिली है साथी साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मूदी ने चंद्रियान का जिक्र किया देश के हालातों का जिक्र किया मनिपूर का जिक्र किया तमाम सारी चीजों के बीच एक बड़ा संभोधन धानन्त्री नरेंद्र मूदी जो केसरिया बाना पहन कर लाल किले की प्राचीर से दस्वी बार अपना ये संबोधन दे रहे थे जंडा रोहन कर रहे थे और उन्होंने ये भी कहा कि अगली साल 15 गस को एक बार फिर से